143 आभाज संख्या है या नहीं कैसे पता करें? आजे देखते हैं आभाज संख्या जानते हूंगी ऐसी संख्या जिसके दो अलग-अलग factor हो तो इसको पता करने के लिए जो नमबर दिया गया है 143 ये देखेंगे किन दो नमबर्स के square के बीच में आता है तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 11 का square होता है 121 और 12 का square जो होता है 144 है ना 144 इसका square 121 इसका square इन दोनों numbers के बीच में आता है कहीं पर 143 है ना तो अब जो इन दोनों में बड़ा number है यानि 12 है 12 से छोटे जितने भी आभाज संख्या हैं सब लिख लो तो 12 से छोटे में 2 आएगा 3 5 7 11 ये जो number हमने लिखा ये सभी आभाज संख्या हैं अब इन सभी से इसको चेक करेंगे अगर इन में से किसी से ये कट गया तो ये आभाज संख्या नहीं है तो देखो यहां से 2 से तो कटेगा नहीं क्योंकि लास्ट वला सम नहीं है 3 से चेक करेंगे तो 4 3 7 8 ये भी नहीं कट रहा है 5 से चेक करने के लिए लास्ट वला आभाज संख्या नहीं है